साथियों जन्दन योजना के तहट पूरे देश में पैतालीस करोर बैंक खाते खुले गए जिस मेंसे एक करोर से ज़्यादा जन्दन बैंक खाते तेलंगना में खुले हैं इन जन्दन खातों में 55 प्रतीस है से अधिक खाते महिलाओं के हैं इसी तरह जो मुद्रा लोन दिये गए हैं उस मेंसे दो तिहाइट से अधिक लोन महिलाओं को दिये गए हैं स्टेंड अप इंडिया के तहट दिये गए लोन मेंसे 80 प्रतीस है अधिक महिलाओं को दिया गया है यहां तक की रेड़ी खेले पट्री वाले देश के लाको साथ्यों को भी केंद्र सरकार ने बैंकों से जोड़ा है पी-म स्वनिदी योजना के तहट तेलंगना में के भी हजारों साथ्यों को मदद मिली है भाई और बैनों तेलंगना भारत में रीसर्ट और इनोवेशन का भी एक बड़ा केंद्र है कोरोना कार्ण में बैसिन को लेकर दूसरे साजों सामान को लेकर जो काम यहां हुआ है उतने पूरी दुनिया में करोडों जीवन बचाने में मदद की है बीते आठ वर्सों से केंद्र सरकार इस एको सिस्टिम को ससक्ता करने के लिए बड़े स्टर पर प्रयास कर रही है हैद्राबाद में आगुनिक साइंस सिटी बनाने के लिए भी बाजबाद सरकार गंबीर प्रयास कर रही है कुछ समय पहले नेशनल एनिमल रिसोर्स वैसिलिटी फर बायो मेडिकल रिसर्ट जैसा आदुलिक रिसर्स सेंटर हैद्राबाद में तयार हो चुका है साथियों भाजबा सरकार सिर्फ टेक्नोलोजी और इन्योवेशन के प्रोजेक्ट ही नहीं मना रही है बल्कि गरीब और गामिर परिवारों के बेटे बेटियों के प्रतिवा को भी पोस्तान दे रही है नई रास्तिय सिख्षानीती में हमने थानिय भाता में पढ़ाई को प्रास्पिक्ता दी है अब आप ही बताईए जब तेलुगों में टेक्नोलोजी और मेडिकल की पढ़ाई होगी तो तेलंगडा के गावों की गरीब परिवार के माताओं के सपने सच हो करके रहेंगे की नहीं रहेंगे इससे आत्म निर्भर भारत के निर्मार के लिए टैलेंड का पुल बड़ा होगा या नहीं होगा भाई यर्बहनों आत्म निर्भर भारत अभियान को रामा गुन्नम खाजकार खाना भी सब्सक्त कर रहा है आप सभी ये जानते हैं कि बीते दसकों में देश के जो अनेक खाजकार खाने बंद हुए थे उनमेंसे ये भी एक था 2015 में हमने इसको फिर से चालू करने के लिए काम शुरू किया लगवग साटेश छे हजार करों रिप्य का निवेश किया अब यहां फर्टिलाइजर का उत्मादन शुरू हो चुका है बहुत जल्द इसको भी रास्त के लिए समर्पित कर दिया जाएगा यह तिलंगरा के किसानों के लिए बारत के किसानों के लिए कितनी बड़ी सुविदा है इसका आपंदाज लगा सकते हैं इसे खात पर हमारी विदेसी निरपर्था कम हो जाएगी भाई और भेनों हमारा निरंतर प्रयास है कि तेलंगना के किसानों का जीवन आथार हो उनको अपनी उपच का अधिक से अधिक लाब मिले तेलंगना में पानी से जुड़े लगबक 35,000 करोड़े से अधिक के पाँच बड़े प्रोजेक्ट पर केंदर सरकार काम कर रही है बीते छे सालों में केंदर सरकार ने तेलंगना के धान किसानों से लगबक एक लाग करोड़ रुपिय का धान खरी रहा है धान किसानों को लागत का डेज़ गुणा पैसा भी दिया है इस बार भी दान की MSP में 80 रुपिय की वृद्धिकार उसे 2000 रुपिय प्रतिक विंटरल से ज़ादा कर दिया गया है भाई और बैनों खेती हो या उद्योग हर सेक्टर के विकास के लिए आदुनिक इंफ्रास्टर बहुत आवश्चार बहुत है